हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। CBSE क्लास टेन और क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट के आने के बाद बहुत सारे छात्र छात्राएं जो है वो इस रिजल्ट से असंतुष्ट हैं। उनका कहना है कि हमें इससे अच्छा रिजल्ट मिलना चाहिए था, बट कि जो कि रिजल्ट अभी आया है वो सही नहीं है, हम इससे संतुष्ट नहीं हैं। तो उनके पास दो विकल्प है अपने रिजल्ट को और बेहतर बनाने के लिए। पहला विकल्प है Re-checking और दूसरा है re-evaluation. तो Re-checking क्या होती है, re-evaluation क्या होता है, विद्यार्थियों को किस चीज़ के लिए जाना चाहिए, Re-checking के लिए जाना चाहिए या re-evaluation के लिए जाना चाहिए, किसमें नंबर बढ़ने की संभावना ज़्यादा होती है, उसमें किसमें कम होती है, वो सारी चीज़ें दोस्तों मैं इस वीडियो में बनाने बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए दोस्तों। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि Re-checking होती क्या है। Re-checking का मतलब होता है दोस्तों, जैसे आपके सब्जेक्ट में टोटल नंबर, अब मान लेते हैं किसी सब्जेक्ट में टोटल नंबर क्या है, पचास है। अब Re-checking में क्या होता है कि जब पचास नंबर आए तो आपको नंबर काउंटिंग की जाती है, इसमें वन टू थ्री करके से नंबर काउंट किया जाता है। तो अगर नंबर काउंट करने में अगर नंबर ज़्यादा बढ़ता है तो आपका नंबर पचास से बढ़ाकर प्लस वन या प्लस टू कर दिया जाएगा, जितना नंबर बढ़ेगा। कभी कभी क्या होता है कि नंबर टोटल करते समय जो है कोई नंबर नंबर ऐड करना छूट जाता है, तो ऐसे में Re-checking के दौरान उस छूटे हुए नंबर को ऐड कर लिया जाता है, इससे में आपका नंबर बढ़ जाता है। और इस Re-checking में आपका नंबर माइनस भी हो सकता है। मान लेते हैं कि पचास नंबर है और काउंट करते समय कोई नंबर जो है एक, एक से अधिक बार काउंट कर लिया गया, प्लस कर लिया गया हो, तो जब Re-checking की जाएगी तो ऐसे में क्या होगा, जो अधिक नंबर काउंट किया होगा, दो एक से अधिक बार नंबर काउंट किया हो गया, वो नंबर उसमें माइनस कर दिया जाएगा, तो आपका नंबर पचास से उनचास अड़तालीस भी हो सकता है। तो Re-checking में दोस्तों क्या होता है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं, नंबर बढ़ भी सकते हैं और नंबर घट भी सकते हैं। तो ये है Re-checking का फॉर्मूला। तो अगर आप Re-checking करवाना चाहते हैं तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का चांस होता है नंबर बढ़ने का भी और नंबर घटने का भी। Re-checking में केवल टोटल नंबर काउंट किए जाते हैं कि जितने नंबर आए वो उतने सही हैं या गलत हैं, तो इस तरह से दोबारा केवल काउंट किया जाता है, उसमें Re-checking में होता है। ठीक है, re-evaluation का मतलब क्या होता है दोस्तों, re-evaluation में दोस्तों दोबारा से कॉपी चेक की जाती है। आपकी जो आंसर सीट होती है, ठीक है, आपकी जो आंसर सीट होती है दोस्तों, उस आंसर सीट में जितने भी जितने भी आपके नंबर हैं क्वेश्चन के अंदर, question one, question two, question three, question four में अगर क्वेश्चन वन में दो नंबर हैं, तीन नंबर, इस तरह नंबर दे रहे हैं, तो जितने नंबर मिले उस पर क्या लगा दिया जाएगा, चिट लगा दिया जाएगा। ठीक है, उसको बंद कर दिया जाएगा और ये जो कॉपी किसी दूसरे चेकर से चेक करवाई जाएगी। तो ऐसे में Re-checking में दोस्तों दोबारा से चेक किया जाएगा और दोबारा से नंबर आपको दिया जाएगा। तो इसमें री माफ़ किए re-evaluation में दोबारा से कॉपी चेक की जाती है। ऐसे में re-evaluation में नंबर बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, नंबर कम नहीं होता है। ठीक है, तो re-evaluation में दोबारा से कॉपी चेक की जाती है। इसमें फिर से किसी व्यक्ति को, किसी टीचर को कॉपी चेक करने के लिए दिया जाता है, दोबारा से नंबरिंग होती है। तो इसमें बढ़ने के नंबर चांसेस ज़्यादा होते हैं और नंबर घटने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। तो Re-checking और re-evaluation में आपको अंतर पता चल चुका होगा दोस्तों। अब जान लेते हैं कि re-checking और re-evaluation में, में हमें किस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो re-checking की फ़ीस कम होती है, re-evaluation की फ़ीस ज़्यादा होती है। तो अगर आपके आपको लगता है कि आपका पेपर बहुत अच्छा गया था बट आपके नंबर बहुत कम आए, तो ऐसे में दोस्तों आप re-evaluation के लिए जा सकते हैं। यहाँ पर आपके नंबर बढ़ने की संभावना ज़्यादा है। अगर आपको लगता है आप सही में हंड्रेड परसेंट सही हैं और आपको इससे ज़्यादा नंबर मिलना चाहिए जितने नंबर मिले हुए हैं, तो आपको इसके लिए ज़रूर जाना चाहिए। मेरे हिसाब से मेरी राय है कि आप re-evaluation के लिए ज़रूर जाएँ। Re-checking के लिए आप जा सकते हैं जब आपको फिफ्टी परसेंट पता हो कि भाई हाँ हम बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं। तो re-evaluation के जो चार्ज है दोस्तों ये कम होता है, इसका री माफ़ कीजिएगा re-checking का जो चार्ज है वो फीस ज़्यादा कम होती है और re-evaluation की फ़ीस ज़्यादा होती है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं form कैसे भरना है। form दोस्तों CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर तुरंत ही आ जाएगा, आप कल या परसों या मंडे तक आ सकता है। उसके बाद आप दोनों में से किसी एक को चूज़ कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों re-checking और re-evaluation में अंतर। अगर आप अपने रिजल्ट से असंतुष्ट हैं तो इन दोनों के माध्यम से आप अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको पता है कि आप इंप्रूवमेंट और compartment एग्जाम भी दे सकते हैं दोस्तों। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।